नमस्कार, मैं हूं दशरथ प्रधान और आप देख रहे हैं CHHOTANAGPURLive। इस वक्त मैं जमशेदपुर से एन एच थर्टी थ्री जो कनेक्ट करती है वो रोड में मौजूद हूं। इस रोड में कई सारे गड्ढे हैं और सैकड़ों गाड़ियां, हज़ारों की संख्या में आप गाड़ियां देख सकते हैं जो जमशेदपुर की ओर जा रही है और जमशेदपुर से रांची की ओर हाईवे की ओर चढ़ने के लिए जा रही है। इसी जगह पे कई सारे गड्ढे हैं, उस गड्ढे की वजह से जो है काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं सरकार की शायद नज़र यहाँ तक नहीं पहुँच पाई है। खास बात ये बताएं कि आपको हमारा रुकने का वजह ये था, हमारा वीडियो बनाने का वजह ये था कि यहाँ पे एक शख्स है जो अपने खुद के मेहनत से खुद जो है सामने कुछ रोड़ी बजड़ी उठा के उसे एक गड्ढे को भर रहे हैं। तो हम उनसे बात करने की कोशिश कर रहे हैं, उन्हें जानने की कोशिश करते हैं उनसे कि क्या उनके ऊपर बीत आई कि वो आज एक सरकारी जो सार्वजनिक हाईवे है उस हाईवे को भर रहे हैं, वो गड्ढे को भर रहे हैं, क्या कुछ कहानी है। हमने थोड़े बहुत उनसे जानने की कोशिश की। जो उनका बेटा है, उनका बेटा यहीं से गुजर रहा था तो उस गड्ढे में गड्ढा शायद तीन चार फीट का गड्ढा उनके द्वारा बोला जा रहा है कि तीन चार फीट का गड्ढा था, जिसके वजह से वो वहाँ गिर गया था। जिसके बाद ही वो इसे भरने के लिए ठाने और ख़ुद अपना श्रम से जो है, अपना मेहनत से जो है बगल से सड़क के किनारे जो आ, आ, तमाम जो रोड़ी बजड़ी रखी हुई है उसे उठा के ला रहे हैं और इस गड्ढे को भर रहे हैं। और जिस तरह हमने बताया कि जो है उनका बेटा उस गड्ढे में गिरा था, इसी का वजह से जो है उस तकलीफ़ों को कि और भी किसी का बच्चा यहाँ ना गिरे, जो गाड़ियों हैं जो गाड़ियाँ हैं उन गाड़ियों को तकलीफ़ें ना हो, इसीलिए वो जो है यहाँ पे गड्ढे जो है खुद भर रहे हैं। जिस तरह आपको बता दें कि रोड जब कंस्ट्रक्शन की जाती है तो स्टॉपर लगाई जाती है कि ताकि जो है सड़क में जो है कार्य प्रगति पर है बोल के लोगों को दर्शाया जाए और गाड़ी जो है रुक के वहाँ साइड से गुजर सके। तो वो है जो खुद के बांस से वो बनाए हैं, जो स्टॉपर कहा जाता है जिसे जिसमें कार्य प्रगति पर होता है लिखा हुआ है। दादा थोड़ा सा आइएगा ना, दादा थोड़ा सा बात करने की कोशिश करेंगे आपसे। तो आप चाहते हैं कि किसी और का बच्चा ना गिरे, यहाँ गाड़ी का एक्सीडेंट ना हो, इसीलिए आप गड्ढा को भर रहे हैं, अपने मेहनत से भर रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ। हमारा हाँ हाँ अपना में हमारा बच्चा गिर गया, क्या करें, पूरा हट चोट लगा तो इसको सुबह जा रहा था भोर को।
अच्छा अच्छा अच्छा, चोट लगा उसे। तो दादा का यही कहना है कि जो है इनका घर यहाँ सामने है और जो है घर से बगल में खेती भी है, तो उस खेत से होते हुए उनका बेटा जा रहा था, तो बेटा जो है वो इस गड्ढे में थोड़ा सा उसे गिर गिर गया, जिसकी वजह से उसे चोट वगैरह आई। तो उसके बाद ही दादा जो हैं खुद ये स्टेप लिए कि मुझे सरकार का इंतज़ार नहीं करना है, मुझे खुद ही अपना श्रमदान से, अपना खुद ही अपना स्वेच्छा से जो है हम इसको भर सकते हैं अपना श्रम से, तो इसीलिए वो है भरने के लिए लगे हुए हैं। ऐसे कई सारे लोग हैं जो सोशल मीडिया पे देखते हैं। हम हम एक कहानी आपको जिक्र करेंगे, एक दिल्ली की कहानी है जिसमें एक लड़का जो है वो एक्सीडेंट होती है उसकी और उसकी मौत हो जाती है, जिसके बाद उसका पिता का जो एक आखिरी, उसका बेटा का आखिरी इच्छा रहता है कि जितनी सड़क में जितनी हो चाहे गड्ढा में भरूंगा, और उसके पिता जो हैं वो गड्ढा भरते हैं और लगातार रुक रुक के वो गड्ढा भरते जा रहे हैं और कई हज़ार वो गड्ढा भरे हैं। ये कहानी आपको सोशल मीडिया में ज़रूर देखने को मिला होगा। तो उसी तरह की ये क्षेत्र की कहानी है। इसी तरह का वीडियोस आप देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियोज़ को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद, जोहार।